कि नमस्कार दोस्तों लाइब साइन्स के ओनलाइन क्लासेज में आपका पुनए स्वाकत है जैसा कि आप हमारे यूटॉब चैनल को आप देख रहे हैं हमारे वीडियो आपको काफी पसंद आ रहे होंगे आपकी जो राय है उसको देखकर मैं काफी मोटिवेट वहाँ और उमीद करूँगा कि मेरे दुवारा जो भी आपको पढ़ाया जा रहे हैं वो आपको प्रियास रहेगा कि आपको कर बेटे बिना किसी कोचिंग के माद्यम से फ्री ओपोस्ट यानि किसी परकार का बुपतान किये विना या किसी परकार के पैसे दिये विना आपको लाइवरी साइंस का जो इस्टेडी मिटेरियल है वो आपको प्रावर भी उता रहे हैं उमीद करता हूँ आप से कि आप हमारे चैनल को आगे बढ़ाने में मदद करे आप अपने दोस्तों के साथ में इसका लिंक सेयर करेंगे साथ ही ऐसे आप आउगरस लोग जो कोचिंग में नहीं पढ़ सकते हैं या हमारे इंटुब चैनल के मात इंचे अगर वो मोटिवेट वाई तो वो हमारे लिए बड़ी सुभागी भी बात होगी हमने अब तक है लगवग 6-7 वीडियो डाले हैं और सब में जो भी कमेंट्स को पढ़ने बाद में लगा कि मेरा जो छोटा सा परियाज है वह एक नया रंग लाएगा और उस नए रंग के वह अपना आगे बढ़ाते हुए आज फर्स्ट लिट का एक नया टोपिक लेकर आपके सामने से र तो शुरुआत करेंगे दोस्तों आज अमसे पहले अपने इस नए टोपिके साथ में और आज का नया टोपिक है राजा-रामों-राइलाइ-लाइबरी फाउंडेशन से चोटी सबसे चोटी चोटी बात साथ साथ इसाथ हम बात बात करेंगे एक्जाम में इससे संबंदित प सब्सक्राइब करेंगे सबसे पहले तो आपको इसको लिविजिए गाहां ट्रिपल आर ट्रिपल आर यानि राज्या राम मुहन राय लाइब्रेरी आप जैसे कि बहुत सारी एक्जाम में प्रसन आया हुआ है से बहुत लाजाए कि रघ्राय राम को लीब रूप लीफरो लेप या इसका दूसर यह यह जो सबसे पहले हैं उसके पर सबसे पहले यहां चाहिए चर्चा कर तुके हैं तो प्रसंद में आप यहां रिखेगा यह संस्तान या क्या है बात करेंगे कहा है यह कहा है इसका सुस्ता पर कौन था यह किसके जनवकी उसके रूप में इसके स्थाफ्नागी उन सब क्या गरेंगे शुरुआ सी चर्चा करेंगे तो सबसे पहले बात सामें करते हैं भारत में और भारत में बात करेंगे पर आधुनिक भारत के जनद आधुनिक भारत के जनक का नाम था राजा राम मोहन राजा राम मोहन राय यहीं राजा राम मोहन राय जिनका जनक गुआ था 22 मई सन 1772 जो कि आधुरिक बारत की क्या माने जाते हैं जनक माने जाते हैं आपने एक्टूरों में बढ़ा होगा कि इनके द्वारा प्रह्म समाज के स्ताफना इस्त्री सिक्षा को बढ़ावा जो और भी महिनाओं के उठान है तो इन्होंने बहुत सारे कारी की इस कारी को ही देखते हो एव भारत में 22 मई सन 1902 को 22 मई सन 1902 को यान अपने आलग भगिम के दो सोवे दो सोवे जनम दिवस दो सोवे जनम दिवस के उपलक्स में दो सोवे जनम दिवस के उपलक्स में यानि राजा राम मोहन राए के दो सोवे जनम दिवस के उपलक्स में भारत में एक उस्तकाले संग बनाया गया और ये उस्तकाले संग जो इसी का नाम क्या था गई राजा राम मोहन राय लाइबरिरी कॉमडेशन था यह आप यह समझ लीजिए गा कि आधुरिक बारत के जनक यह भारत में बहुत सारे सुधार करने वाले में जिनका नाम राजा राम मोहन राय था यह राजा राम मोहन राय गड़ सी चैनक सब्य में अग्जितन के खिलाः ranaraya राजा राम मोहन राय लाइबर्री फाउंडेशन की क्या किए अस्तावनाई की आप यहाँ से दोस्तों याद रुखेंगे कि लाइबरी फांडेशन के इस्ताफना भारत में मान नौर संसादन विकास मंत्रा लें के दुखारा इसके क्या टीवी मही बात करें कि आखको कि इसके इसके रताबना भारgen में कहा है यह इसका फरदाल क्याले कहा है तो इसका प्रदाल भुखारत लेक ऑदिया है वही इसका मुख्याले इस्थित है इसके इसके इसरा अपना होगा ही कि 1922 को मुख्याले के बाद चाहिए जो है जोग जो सब्सक्रा के है काँ इसली वही इसलीक बाहि का इसली मंगाल कि तीँ है कि यह बारत में सब्सक्राइब कि इसके पंजी गरंगी पंजी गरंगी किसके पंजी गरंगई कि यानव स्कार डेसेक्ट मिन्हाइख थे सखना चाहई गया में 2¿ थी तो आपक्या ज़ैनर के उसकात्रसकंट सोसाइट्य वाजूव घ्टी सट्रेश्ट सीटी सोसाइटी एक instrument सब्सक्ति आएक पर गया वेष्ट बंगोर रिजिस्त्रेशन सोइट आटciu एस PAUL के प्सक्तिया गया था इसका पनजीशंबте संग है जिसकी एक समीतिय है और इस समीतिय में दोस्तो आपन बात करें पुल सदस्यों की संजया 22 है आगरेपन बात करें तो इन 22 अधिकारी में अधिकंश ? एक रिख मोलék ज्रुक्त मज़ी य से यह No तो आप याद रिखिए गा डूस्त की इस सऑ जोता वो था दॉक्टर डीपी बरुवा आप यहां डीपी बरुवा के बारे में खास वास पुछेगे हैं वो याद रखेंगे कि डीपी बरुवा जब रोज को भारत में आप यूँ समझीगा कि सबसे पहले भारत में उस्तकल्ने के चत्र में राश्टिये राश्टिये कुस्तकल्य निती को तैयार करने वाला वेक्ती या कुस्तकल्य विग्यानिकर कोई था तो वो कोन था भई रोपेश डोक्टर डीपी बरवाई था यानि आप जो समझो कि भारत में नेपलीस को किसी ने बढ़ावा दिया या नेपलीस को बढ़ाने में योगदान है किसी आदमी ने दिया तो वह कुन था भई डोक्ट्रें डीपी बरुआ भी था बात करेंगे दोस्तों आगे रजा रहामाना लाइभरिव पांडेसी की इसका परदान कारियले इसका परदान मुख्याले जो कार साल चिले कारियले हैं लेकिन साथ ही इसके चार चेत्रिये कारियल है यहां जो है वो भारत में इनकी चेत्रों में इसके पर भात देने जैसा कि बहुत सारी एक्जाम में दोस्तों परसल कुछा गए कि यह जो राजा रामुन्राइ लाइबरी फॉंपेशन है वो किस प्रकार के मुस्तकालियों के विकास बढ़ती बत है राजा रामुन ओंधा लिए लाइबरी फांडेशन ही क्या करता है व्हुंप का लिए बात करें दोस्तों इसका पड़्दान कारीया इसके 4 ृष और बात करें दोसरा दोस्तों दोस्तों तो वह तो वह पुरुवद्द्दर में पुरुऑतर में और बातरी दोस्तों इसका एंतीं जो रहीं तो यहां पर सामिल ने गले तो यहां पर श्ट्री और कैसे वह का आप रहें सबसे पहले इसके बाद में इसका पुरुवत्र भारत में जैसा कि पर पहले बात किये हैं कि सेवन सिस्टर्स यानि भारत के साथ बहीम राजे और साथ बहीम राजे में इसका जो मुख्याले हूँ है इसका मुख्याले है यानि सबसे पहले उत्तर में इसका नई दिली में दक्षिन में पुरुवत्र में बात करें इसके मुख्याले की तो वो इस्टित है कहां बही मुंबई में दाथ इसका बात करें दोस्तों तो वो क्या है मुंबई में त्रिपल आगर लग के चाहत बात करें लोग अपने रूप क्या कर दिया है को पर कर देता हूं आप इसका श्क्रेंट सोड़े लिजिए का पर 13 इसकी जुद्व सरकार के और 127 के सबस्क्राइब। इसका परभान कारिया या मुख्याले जो है वो साल इने कलकता पक्सिम वंगाल में इस्तित है इसका पंजीगरन की जहां बात करें तो इसका पंजीगरन है वेश्ट फंगोर लजिस्ट्रेशन सोसाइटेव कि 1961 में इसका क्या गया पंजीगरन किया गया यह एक ऐसी कुस्तरक इसके प्रतम अदेश्क हो देवह डोक्र्ट भृवा है साथ ही बात आप रेकर दोक्तर दीपी बढ़िवा जो है वह राश्ट्य कुस्तकालियन इती और यह पहले नेपली की बात आए वो नेपलीस को सब्सकर देशने वाला या लावाने वाला वेक्ति नेपलीस का प्रार सब्सक्राइब तक्सीर में पूर्वातर में गौवाटी यानि असम है और बात करेंगे पस्ची में तो वह क्या है भई है यहां से आप इस साथ में दोगी इस संग का वर्दमान अदेख्स यानि वर्दमान अदेख्स की अपन बात कर लेते हैं कि इस संग का वर्दमान अदेख्स कोन है तो इस संग का वर्दमान अदेख्स अपन यहां से समय कर लेते हैं कि इस संग का वर्दमान अदेख्स वर्दमान अदेख्स दो हैं दोस्तों इस ट्रिपल आरलर के वह हैं प्रोपेशर प्रोपेशर ब्रिंज की सोर ब्रिंज की सोर स इसके अद्य को भारत बात करें खिल दोस्तों कि यह उसको इसको बारत में बंगों के शाथ साथ इसके प्रकासन के साथ नेए कि इसके पून से उड्देशेया जो इसको भारत में कुस्तकाले संगों में युथ चलिने में खड़ा करता है तो अपन इसका आप स्प्रिंस ओड़ने के मैं इसको मिटाता हूं दूबारा बन स्लोब करते हूं पर दूबारा बात करेंगे दोस्तों इसके आगे कि ट्रिपल आ रहा लगा भारत में कोई मैं तो पुर गुमिगा या बारत में ऐसा इसका बड़ाओ करें तो उसके पहले सबसे पहले पर आपके पुरे नाम की तो इसनल का पुरा नाम है इंटर्नेशनल इस्टेंडर्ड नुबक नुबर यानि कोई वाँ आप से प्रक्षन करेंगे इसके पुरा नाम क्या आप सबसे पहले बताइगे कि कि यह कि क्लेशन को आपको पुरा नाम है इंटरनेistनल इस्टेडर्ड ऊशनार बात करता है सबसे पहले का उनकी सारे हैं कि सबसे पहले बात कि यह यानि इंट्रेस्टन इस्टेंडर्ड बुक सब्सक्राइब सबसे पेहले हमें दो कुण सामील करेगे एसप्ण ने जो है वह होता था यह दस डिजित का उ ता यह टा नहीं कि जो होता था घुई औलोलोल यह पर वह शेयरा है दोस्तों को बै向ffee रही होता था इसका एक पूरा वीडिया आपको आगी मिलेगा जब मैं आपको आई-एस-बियन को सबसे पहले निर्मित किसके द्वारा किया गया इसका प्रियों करने वाला विक्ति को था लेकिन बाद भी इसका परियों करने वाला वेक्ति डेविड विटकर है इसी लिए डेविड विटकर कोई क्या कहा जाता है अपन यहां पर ट्रिपल आरे लग की जर्चा कर रहे हैं तो साथ में पर ट्रिपल आरे लग को थोड़ा जाहूर सामय में लेते हैं इसका पूरा वीडियो आपको आदी अच्छाओं में नहीं बात करते हैं आई-एस-बिय पर ट्रिपल आरे लग करता था यहां से पर दोस्तों एक चीज यार रखेंगे कि के बीएस एक्जाम 2018 में पुछी गई कि भारत में आई-एस-बियान परदान करने वाला मुख्या ले सब 2011 से कहां इस्तित है तो उसका वीडियों के पर यहां क्या रखेंगे यार रखेंग की गई थी तब भारत में आई-एस-बियान परदान करने कारिये किसा मुख्याले करता था धो वो साल्टले कलकता बोले तो फख्सिम बंगार है वह भारत में परदान करने कारिये करता था परतु संदोज 11 में इसमें क्या किया गया परिवर्दन किया गया और परिवर्दन करते ही क्या कर दिया गया इसका परिवर्दन कर दिया गया कि संदोज 11 के बाद इसका चेत्रिय कारिया ले नई दिल्ली चेत्रिय कारिया ले नई दिल्ली के द्वारा इसका क्या किया प्रकाशन किया जाएगा किताब को मिले जो है कि इस तो यहाद रखना कि RR F course सब्सक्राइब तो है इसका मुख्याले तो कहा है तो अपने बात यहां से कर कोई प्रसंद कर लेगी भारत में प्रदाब किया जाता था जिसका पूरा नाम इंटर्नेस पर स्टेंडर्ड भूप नमबर का वह इसकी कौन से च्छेत्रिय कारियले की द्वार्पमान में प्रका सब्सक्राइब और अफंदर के द्वारा इसका क्या चाहिए क gir का प्रकासंद किया जाता है जैसा निथा से प्रेगए कि भी कर थे इसलिए कि देविटीक बिटकर गयाद रखेंगे इसमेंडर्ग कि देविट लोग निंडिया का अंतुराश्टी माननक गुंपर का गूप संहिदा को इसे कहा जाता है भारत भारत में जारी करने का रिए ट्रिपल रलक करता है जिसके पर पूरों में चर्चा तर चुके ड्रेपल आरलफ के स्थाफना 2222 को की गई थी बाद करें दोस्तों पर यार ट्रिपल आरलफ के परकासन की त्रिपल आरलफ के परकासन की वह एक्या वे उख्षाना आप याद रख सकते हैं यह घृषाना जो है । राधस्तान लाइब्रेशन ग्रेड फर्ड एक्जांगária दोना स्वोड में पुछ्छा गया था कि घृषान अकाटशन कॉल करता है बई तो इसका दूसरा प्रकासन है एक और एक और विब्लियोग्राफिक तेखोर वांग में इस उची को को करता है वही ट्रीपल आर एलफ करता है बात तरहें दोस्तों इसके आगे कि इसके आगे इसके और कौन सोबर का सबंस ग्र्टाता है साध्य गोवर की बात रहें जो तो ट्रिपल आर एलफ अग्रीज के लिए ए एक एन्वन डिपोर्ट का भी क्या गरता है यसका पर किस घरताइब おद्द मौ सब्धिद् June कभी ऐसां करता है साथ दोफसक्र में कई इस पर को रहे यह बहुत है तो इसमानि है यह बहुतोरी लाइबरिरी पब्लिक लाइबरिरी इन इंडिया इन इंडिया का वर्कास भी कोन करता है भारत में ड्रीपल आर अलब करता है जैसा कि हम यहां ज़र्शा कर चुके हैं कि ड्रीपल आर अलब भारत में सारुजरी कुस्तकाले के चाहिए विकास में परियास करता है साथ इसाथ यहां से पर दोस्तों एक चोटी-चोटी और बाते हैं यहां सामिए लेते हैं ट्रिपल आरलक नहीं ट्रिपल आरलक के द्वारा यह क्या करता है देखो ट्रिपल आरलक जो है वो नेरू युवा केंद्रों के मादिल से पुस्तकालियों की सेवा को क्या करना चाहता है बढ़ाना चाहता है साथ यह पंडूस्तों यहां बात करें हैं ओर इसके उदेशों के और ऐस्काली तो इसके अलावा ऑर वपन बात करें तो यह बारत में राष्ट की उस्तकाले पुस्तकाले के साहत्ति को लागू करने साथ कि पुस्तकाले से वां को गामीन छेत्रों तक बढ़ावा देने का कारिये भी कों करता है डीपल आर करता है आज तक यहां से एक्जाम में दोस्तों जो डीपल आराल लग कर परसंद आ रहा है मोस्तलिक वह परसंद आ रहां कि राजारा मोहा। सबसे पहले इंटर नेस पर काम में लेने की गोर्डन कोस्ट इसरा डेविड विटकर्व इसका में पूरा वीडियो आपको आगे बताऊंगा साथी जो 2007 तक 10 संपर्वार का और 2007 ते बार में जो तेरा न्गुखा हो गया इसको पांस बादों में बाठा गया है बात करते हैं कि का कौन सा मुख्याले जो कि बरतमान में क्या करता है इस परदान करता है उसका मुख्याले का साथ दोस्तों पर बात करने इस से प्रकासर की इसके प्रकासर ने जरन थाना एक और बिप्लियोग्राफी ट्रिपल आरले लेटर लेटर जो पब्लिक लाइबरी इन इंडिया इन सब का प्रकासर किसके द्वारे किया जाता है वही प्रतम अदेश और परतमान अदेश के पंचर्चा कर चुके हैं तो एक बार दुने गंते इंड़ासर बत बारे परतमान अदेश और दोस्तर आप सार्मां ने का वरतमान अदेश की दौस्त्त अप्र дан जांते कुछ और विशेश टिपनिया या डोट अगर हमें सजेस्ट करना चाहते हैं तो वो भी आप तिक कमेंट बोक्स में डाल सकते हैं साथ के हमारे वीडियो आपको कैसे लग रहे हैं वो भी बताएं हमारा चैनल अगर आपने भी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अब आपके पर हमारा चैनल सब्सक्राइब गरे साथ ही साथ है इसका जो लिंक है वो अधिक से दिख लोगों इस साथ में सेयर कीजिए नेक्स एक वीडियो में दुबार मिलते हैं देखिए